संग्रह पेड़ बनी स्त्री से आपको सुनाना चाहूँगी। और उसके अलावा कुछ और कविताएँ हैं जो उनमें से मैं आपको कुछ सुनाऊँगी। मेरी पहली कविता का शीर्षक है अस्तित्व। दुनिया भर की स्त्रियों, तुम ज़रूर करना प्रेम। दुनिया भर की स्त्रियों, तुम ज़रूर करना प्रेम, पर ऐसा नहीं कि जिससे प्रेम करना उसी में ढूँढने लगना आकाश, मिट्टी, हवा, पानी, ताप। पर ऐसा नहीं कि जिससे प्रेम करना उसी में ढूँढने लगना आकाश, मिट्टी, हवा, पानी, ताप। तुम अपनी ज़मीन पर रोपना मन चाहे पौधे। तुम अपनी ज़मीन पर रोपना मन चाहे पौधे, अपने आकाश में भर लेना क्षमता भर उड़ान। मन के सारे ओने कोने भर लेना ताजी हवा से। मन के सारे ओने कोने भर लेना ताजी हवा से, भीगना जी भर के एहसासों की बारिश में। आवश्यकता भर ऊर्जा को समेट लेना अपनी बाहों में। अपने मनुष्य होने की संभावनाओं को बचाए रखना। बचाए रखना खुद को दुनिया के सौंदर्य व शक्ति में वृद्धि के लिए, दुनिया के अस्तित्व को बचाए रखने के लिए। बहुत शुक्रिया देवेंद्र जी। और शायद जल्दीबाजी में मैंने आप में से किसी को किसी का सही से अभिवादन भी नहीं किया और कविताएँ पढ़नी शुरू कर दी। तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और मैं अपनी दूसरी कविता पढ़ती हूँ, छुट्टी। इस कविता का शीर्षक है छुट्टी। सुबह से देख रहा हूँ उसे, सुबह से देख रहा हूँ उसे, बिना किसी हड़बड़ी के जुट गई है रोज़मर्रा के कामों में। सुबह से देख रहा हूँ उसे, बिना किसी हड़बड़ी के जुट गई है रोज़मर्रा के कामों में। मैं तो तभी समझ गया था जब सुबह चाय देते समय जल्दी जल्दी कंधा हिलाने की जगह उसने बड़े प्यार से कंबल हटाया था। बच्चों को भी सुनने को मिला एक प्यारा गीत। नाश्ता भी था सबकी पसंद का। नौ बजते बजते नहीं सुनाई दी उसकी स्कूटी की आवाज़।
देख रहा हूँ उसने ढूंढ निकाले हैं घर भर के गंदे कपड़े धोने को, बिस्तरे सुखाने डाले हैं छत पर, दालों मसालों को धूप दिखाने बाहर रखा है। जानता हूँ आज शाम घर लौटने पर घर दिखेगा ज़्यादा साफ, सजा संवरा, बिस्तर नर्म गर्म धुली चादर के साथ, बच्चे नहाए हुए, पर्दे बदले हुए। चाय के साथ मिलेगा कुछ खास खाने को। चाय के साथ मिलेगा कुछ खास खाने को, बस नहीं बदली होगी तो उसके मुस्कुराते चेहरे पर छिपी थकान, जिसने उसे अपना स्थायी साथी बना लिया है। जानता हूँ सोने से पहले बेहद धीमी आवाज़ में कहेगी वह अपनी पीठ पर मूव लगाने को। आज वह छुट्टी पर जो थी। तो ये कविता मैंने लिखने की कोशिश की है हम स्त्रियों के पक्ष पर। आ, शुक्रिया मोनिका, तुम आई मेरा साहस बढ़ाने के लिए। और मुझे अपनी कविताएँ याद नहीं हैं, इसलिए मुझे पूरी तरह से मैं पढ़ के ही अपनी कविताएँ आपको सुनाऊँगी। और इस बीच अगर मैं आपके कोई किसी तरह के कमेंट को देख नहीं पाई तो मुझे आप माफ़ कीजिएगा। तो आ, अगली कविता मैं आपको सुनाती हूँ, एक चिट्ठी पिता के नाम। अक्सर हम हमारे समाज में जो बेटी के पिता होते हैं वो एक कमज़ोर पक्ष की तरह उनको माना जाता है, या वो अपने को खुद भी मान लेते हैं कमज़ोर पक्ष की भूमिका में। और इस भूमिका के ताने बाने में वो अपनी बेटियों को जिस तरह से पालते हैं, अपनी बेटियों के साथ जो संवाद करते हैं, वो संवाद कहीं ना कहीं उन उनको भी और बेटियों को भी एक कमज़ोर और दूसरे पर निर्भर व्यक्तित्व की तरह बनाता है। होता यह है कि कई बार होता यह है कि बहुत सारे बहुत सारे पिता अपनी बेटियों को बहुत प्यार करते हैं बचपन में, उनका बहुत ख्याल रखते हैं, उनकी हर इच्छा को पूरी करना चाहते हैं, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा और बड़ी भूमिका में आते हैं, बेटियाँ ससुराल जाती हैं, तो वो उसी पारंपरिक भूमिका में आ जाते हैं और वो समझाने लगते हैं बेटियों को कि तुम्हें हर चीज़ सहन करनी है, हर गलत बात को भी आ, मानना है, संकोच करना है, इस तरह की चीज़ें बन जाती हैं। तो अगर इस तरह की चीज़ें ना हो, बेटियाँ एक मजबूत व्यक्तित्व की तरह बनाई जाएं, उनका विकास हो एक स्वतंत्र व्यक्तित्व की तरह, तो शायद वो तैयार होंगी किसी भी परिस्थिति का सामना करने के लिए। और इसमें बहुत बड़ी भूमिका होती है पिता की। तो ये एक चिट्ठी पिता के नाम मैंने बेटियों की तरफ़ से एक कविता लिखने की कोशिश की है। पिता मेरे जन्म की खबर सुनाती, दाई के आगे जुड़े हाथ, क्यों हैं अब तक जुड़े के जुड़े? मुझे लेकर क्यों नहीं उठाते गर्व से अपना सिर? क्यों हो जाते हो ज़रूरत से ज़्यादा विनम्र? एक तनाव की परत गहरी होती देखी है मैंने तुम्हारे चेहरे पर जैसे जैसे मैं होती गई बड़ी, जिसने ढक ली मेरी छोटी छोटी सफलताओं की चमक। मुझे सिखाया गया हमेशा झुकना, विनयशील होना। जिस तरह बासमती की बालियाँ होती हैं झुकी झुकी और कोदा झंगोरा सिर ताने खड़ा रहता है। याद दिलाया गया बार बार लाज, प्रेम, दया, क्षमा, त्याग स्त्री के गहने हैं जिनके बिना है स्त्री अधूरी। पिता, तुम चाहते थे मैं रहूँ हर परिस्थिति में आज्ञाकारी, कर्तव्यनिष्ठ, परिवार और समाज के प्रति। अपने ऊपर होते हर अन्याय को सिर झुकाकर सहन करती रहूँ। सबकी खुशी में अपनी खुशी समझूं और मैं ऐसी रही भी। और मैं ऐसी रही भी जब तक समझ न पाई दुनियादारी के समीकरण, पर अब मैं साहस भर चुकी हूँ। पर अब मैं साहस भर चुकी हूँ सहमति व असहमति का चुनौतियाँ स्वीकार हैं मुझे। मेरी उन गलतियों के लिए बार बार क्षमा मत मांगो जो मैंने कभी की ही नहीं। पिता, मेरी उन गलतियों के लिए बार बार क्षमा मत मांगो जो मैंने कभी की ही नहीं। मुझ पर विश्वास करो, मुझे मेरे पंख दो। मैं सुरक्षित उड़ूँगी दूर क्षितिज तक, देखूँगी नीला विशाल सागर, भरूँगी अपनी सांसों में स्वच्छ ठंडी हवा। पिता, तुम ही हो जो मेरी ऊर्जा बन सकते हो। मुझे मेरी छोटी छोटी खुशियाँ हासिल करने से रोको मत। तो ये कविता थी। उम्मीद है कि मेरी कविताएँ आपको अच्छी लग रही होंगी थोड़ी बहुत जितनी भी। और मैं आपको अपनी अगली कविता सुनाती हूँ। एक कविता जो मुझे बहुत प्रिय है, क्योंकि मैं एक शिक्षिका हूँ और स्कूल में बच्चों के साथ काम करते हुए मुझे माँ होने के नाते एक से अधिक बच्चों को देखने समझने की का मौका मिला है। तो अक्सर ये कहा जाता है, ये माना जाता है कि जो बच्चे चुप रहते हैं, जिन बच्चों की कोई मांगे नहीं होती, जो बच्चे शरारत नहीं करते, वो अच्छे बच्चे होते हैं। और इन अच्छे बच्चे की जो हमने एक दृश्य बनाया है, एक पूरी आभा गढ़ी है कि अच्छे बच्चे वो हैं जो चुप रहेंगे, जिद नहीं करेंगे। इस अच्छाई के चक्कर में बच्चों का बचपन बहुत बार हम बच्चों के बचपन को बाधित कर देते हैं और उनकी जो प्रश्न पूछने की, बात करने की, दुनिया को देखने की जो उनकी क्षमताएँ हैं, उनको भी कहीं ना कहीं कम कर देते हैं। तो ये एक छोटी सी कविता मैंने लिखने की कोशिश की है। इस कविता का शीर्षक है चुप। मैंने कहा चूहा, मैंने कहा चूहा, वह शरारत से मुस्काई, पास बैठी बोली, कुतरना बिल्ली खेत चारपाई, सरपट करकट जाने क्या क्या। मैंने कहा तितली, मैंने कहा तितली, वो झुक आई मेरी गोद में, आँखें चमकाती सुनाने लगी किस्से, फूलों, हवाओं, बादलों, पतंगों के। मैंने कहा चुप, उसने फेर लिया मुँह। तो अगर हम चाहते हैं कि बच्चे हमारे पास रहें, हमारे साथ रहें, हमारे साथ संवाद करें, अपनी छोटी मोटी बातों को हमारे साथ साझा करें, तो ज़रूरी है कि हमें उनकी बातों को सुनना आए, हम उनकी बातों को सुने और समझें। और आजकल जो माहौल बना है उसमें तो ये बहुत ही ज़रूरी हो गया है। हम जिस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, मनुष्यों की मनुष्यों से दूरी हो रही है, उसमें संवाद बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पर बच्चों के साथ। ऐसी मेरी समझ बनी है। अगली कविता का शीर्षक है मुझे उम्मीद है। ये कविता मैंने ये सोच के लिखी है कि जो चीज़ें पूरी दुनिया में आजकल हो रही हैं और और जिस तरह से आगे बढ़ रही हैं, उससे भले ही ऊपर ऊपर कुछ लोगों को ये लग रहा हो कि वो आ, सुख में हैं, ताकत में हैं और हमेशा वो वैसे ही रहेंगे। लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है। मुझे लगता है अगर दुनिया में कोई भी एक पक्ष कमज़ोर है उसके हिस्से खुशियाँ नहीं हैं, उसके हिस्से मूलभूत चीज़ें नहीं हैं, तो जो दूसरा पक्ष जिसके पास सब कुछ है, ये कतई भी संभव नहीं है कि वो ज़्यादा दिनों तक और ज़्यादा देर तक सुख से रह सकता है। तो अगर सबको एक अच्छी और खुशहाल दुनिया में रहना है तो बहुत ज़रूरी है कि हम सभी को बराबरी के और हम सभी को सम्मान के मौके मिलें। तो ये एक उम्मीद की है कविता में। मुझे उम्मीद है एक दिन तुम ज़रूर ऊब जाओगे। मुझे उम्मीद है एक दिन तुम ज़रूर ऊब जाओगे, एक दिन तुम ज़रूर थक जाओगे इस खून खराबे से, इन डंडों झंडों और गूंजते नारों से। इस खून खराबे से, इन डंडों झंडों और गूंजते नारों से, इन फतवों धमकियों सुपारियों से, बेशर्म झूठों और अफवाहों से, हत्याओं और बलात्कारों से। जब तुम्हें अपने हाथों में लगे खून के धब्बे अपनी थाली में रखी रोटी पर दिखेंगे, उठाते ही एक कौर उस पर लगा खून देखकर उल्टी हो जाएगी तुम्हें। साथ बैठे तुम्हारे घर वाले घबराकर तुम्हारी ओर देखेंगे। एक पछतावे का भाव उनके चेहरे को सुखा देगा। अपने खून सने कपड़े धोने से निकले गाढ़े भूरे पानी में अपने बच्चों को उंगलियाँ डुबाता देख तुम चीख पड़ोगे। जल्दी से उनका हाथ साफ करोगे, तब कोई भी हैंड वॉश उनके हाथों के धब्बे नहीं छुड़ा पाएगा। रात में सोते हुए नींद में बड़बड़ाओगे, मुझे जाने दो प्लीज़, मैंने तुम्हारा क्या, प्लीज़ मुझे जाने दो। तुम पसीना पसीना होकर उठ बैठोगे, जलाएगी, सपना देखा होगा कह हाथ थामेगी, तुम्हें दोबारा सुलाने की असफल कोशिश करेगी। उस समय तुम्हारी आँखों को चुभेंगे वे खूनी दृश्य, जब तुम भीड़ थे उन्मादी, जहर उगलते शब्द, तनी हुई बंदूक, खूब नुकीला छुरा, वहशी दरिंदे, तलवार या ईंट। उस समय तुम खूब छटपटाओगे, कसमसाओगे, लौट जाना चाहोगे समय में पिछले।
उस समय तुम खूब छटपटाओगे, कसमसाओगे, लौट जाना चाहोगे समय में पिछले, फेंक दोगे अपने छुरे और तलवारें। बंद कर दोगे उन आवाज़ों के रास्ते जो तुम्हें भीड़ बनने को उकसाते हैं। अपनी आत्मा में लगे घावों को भरना चाहोगे। तुम ज़रूर लौटोगे कुदाल और हल की तरफ़। तुम ज़रूर लौटोगे कुदाल और हल की तरफ़। नमक और प्रेम अभी इतना भी दुर्लभ नहीं हुआ है। तो ये एक उम्मीद है कि दुनिया बदलेगी और एक बेहतर दुनिया की तरफ़ आगे बढ़ेगी। शुक्रिया। शुक्रिया सुशील। और मैं आगे पढ़ती हूँ। असल में ये एक तरफा संवाद करने की का मेरा पहला मौका है तो ठीक ठीक कुछ समझ भी नहीं आ रहा है और मैं अंदाजे से पढ़ रही हूँ, इस उम्मीद में कि आप मुझे सुन रहे हैं। एक और कविता मैं पढ़ना चाहूँगी शराबी पिता। तो ये कविता मैंने ये सोच के लिखी है कि ये जो पूरी दुनिया है, जैसा हम जान ही रहे हैं, असमान, असमानताओं और छोटे बड़े और ऊँचे नीचे के आधार पर बटी हुई दुनिया, उस दुनिया में एक जो पुरुष पक्ष है और जो अपने लिए फ्रीडम लेता है, जो अपने लिए जगह बनाता है, बनाता क्या है, जिस पे, जिसको बनी बनाई बहुत सारी जगहें मिलती हैं, तो बहुत बार वो उन जगहों का गलत इस्तेमाल करता है अपने जीवन में और जानकर भी नहीं जान पाता कि वो क्या कर रहा है। तो ऐसे में मैंने ये कविता लिखने की कोशिश की है, बाकी कुछ तो नहीं कर पाया लेकिन कविता लिखी है और इस पक्ष को थोड़ा समझने की कोशिश की है कि ऐसे घरों में हम आम तौर पे बड़े लोगों पे की दिक्कतों पे तो हमारा ध्यान जाता है, पिता की और पत्नी की या भाइयों की, बहनों की, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी जो, उनके मन पे जो लगी हुई चोट होती है, उनके जीवन से जो चीज़ें कम होती हैं, उनके जो बन, उनके बनने की श्रृंखला में जो चीज़ें कम होती हैं उसकी तरफ हम उतना ध्यान नहीं देते। हमें लगता है कि ये तो छोटे बच्चे हैं, ये तो भूल जाएँगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उनके मानस पे जो चोटें लगती हैं उसके बहुत गहरे घाव होते हैं। अगर इस बात को जो आधी आबादी है वो समझ ले तो शायद दुनिया थोड़ी सी और बेहतर हो। तो मैं बहुत शुक्रिया गीता, स्वागत है तुम्हारा। और मैं कविता पढ़ती हूँ। शराबी पिता। वे पिता जो हर शाम शराब पीकर घर आते हैं, कभी नहीं जान पाते अपने बच्चों के स्कूल या दोस्तों की बातें। वे पिता जो हर शाम शराब पीकर घर आते हैं, कभी नहीं जान पाते अपने बच्चों के स्कूल या दोस्तों की बातें। क्लास में आज क्या हुआ, शाबाशी मिली या डांट। क्लास में आज क्या हुआ, शाबाशी मिली या डांट, कैसे खेलते हुए मुड़ गया पैर और लंगड़ाकर आना हुआ घर। उनकी बेटी कभी बता नहीं पाती उनको, एक शाम कैसे डरते डरते घर लौटी वह। रास्ते भर लगा कोई पीछे है उसके, मुड़कर देखने का भी न हुआ साहस। दीवार पर लगी बच्चों की बनाई नई पेंटिंग, आइसक्रीम खाने की छोटी सी खुशी, रात को गैस का चूल्हा साफ करने की बारी पर हुई नोक झोंक, कुछ भी पता नहीं चलता उन्हें। वे कभी नहीं जान पाते दोपहर बाद चलने वाली हवाओं से किस कदर भर जाती है घर में धूल। देर शाम उनकी छत से कितना सुंदर दिखता है आसमान, क्यों लोगों को बच्चों का खेलना ही लगता है शोर। जब बच्चों को होती है घर आने में देर, उनकी माँ कहाँ कहाँ जाकर ढूंढती है उन्हें। वे नहीं जान पाते बच्चे उनसे ज़्यादा चाचा या मामा का साथ पसंद करते हैं। उन्हें देख निचुड़ जाता है पत्नी के चेहरे का पानी। बच्चों को बताते हुए कि सब जल्दी ही हो जाएगा ठीक, खुश रहने का दिखावा करते हुए कितनी बेचारी लगती है वह। अचानक किसी दिन किसी के ध्यान दिलाने पर वे पाते हैं उनके कंधे तक आने लगा है बेटा। बेटी को लोग परखने वाली नज़रों से देखने लगे हैं। वे कहते हैं समय कितनी जल्दी बीत गया। वे कहते हैं समय कितनी जल्दी बीत गया और पत्नी की तरफ देखते हैं, वो अचानक उसे बूढ़ी लगने लगती है। वो अचानक उन्हें बूढ़ी लगने लगती है। वे शिकायत करते हैं उनके कहने सुनने में नहीं हैं बच्चे, घर में नहीं है उनकी कोई अहमियत।
अपनी उम्र का अधिकांश हिस्सा समझाए जाते हुए, डांट खाते हुए, दुत्कारे जाते या दूसरों के सामने आने से कतराते हुए ये पिता जब किसी दिन गुस्से से झल्ला कर कहते हैं, मेरी मर्ज़ी, मैं चाहे जैसे जीऊँ। मेरी मर्ज़ी, मैं चाहे जैसे जीऊँ, मैंने क्या बिगाड़ा है किसी का? तो नहीं जान पाते इस बीच कितना कुछ खत्म हो गया होता है, इस बीच वे कितने कम हो गए होते हैं। जी, बहुत शुक्रिया। अ, अगली कविता मैं पढ़ती हूँ और इस कविता का शीर्षक है आत्महत्या my foot. बहुत बार आ, हम आ, में से कुछ लोगों के जीवन में चीज़ें इस तरह से होती हैं कि हम हार मानने लगते हैं और उस हार मानने के दौरान ही जब हम बहुत कमज़ोर होते हैं तो कोई ऐसा छोटा सा पक्ष निकल के आता है जब हमें फिर से उठने की, फिर से जीवन जीने की और फिर से संघर्ष करने की शक्ति देता है। तो ये एक ऐसी मन स्थिति पे लिखी गई कविता है और मैं आपको इसे सुनाना चाहूँगी। आत्महत्या my foot. बहुत बार मन करता है तेज स्कूटर चलाते हुए किसी पहाड़ी मोड़ पर कर लूँ आँखें बंद। कुछ एक मिनट की बात होगी और किस्सा खत्म। या फिर कूद जाऊँ छप से नदी के गहरे हरे नीले ठंडे पानी में, जब भरेगा फेफड़ों में पानी, तड़प कर बाहर निकलने का होगा मन। कुछ दिनों बाद फूला भद्दा शरीर फंसा मिलेगा किन्हीं पत्थरों की ओट में आधा मछलियों का खाया हुआ। कभी सोचती हूँ अनमनी बैठी रहूँ देर तक पाला बरसाते आसमान के नीचे, जब तक जमकर लुढ़क न जाऊँ एक ओर। पर पलक झपकते ही झटके से खुल जाती हैं बोझिल आँखें। पर पलक झपकते ही झटके से खुल जाती हैं बोझिल आँखें। पानी पर उभरती है एक छाया, आसमान में टिमटिमाता है कोई तारा, इंतज़ार करती दिखती हैं दो जोड़ी आँखें। आना होता है बार बार लौट कर वहीं, आना होता है बार बार लौट कर वहीं, जहाँ से उठती हैं मन में ये ख्वाहिशें। मरना इतना आसान होता तो कब की खत्म ना हो जाती ये दुनिया।
मरना अपने हाथ में नहीं, पर आत्महत्या तो है। क्या फ़ायदा ऐसे जीवन का जिसमें जीने की कोई लय न हो, अंतहीन चलना हो, थकान कभी उतरती न हो। पिछले साल मरने की सोची तो याद आया बिटिया की बोर्ड परीक्षा है। कैसे संभालेगी वो अपने आप को? इस साल सोचती हूँ, अभी छोटा है बेटा, थोड़ा बड़ा हो जाए, कर सके अपनी देखभाल। बार बार यही होता है, मरने से ठीक पहले याद आ जाता है कोई न कोई ज़रूरी काम। मन के चोर कोने से झांकता है कोई बहाना, कोई नया अर्थ खुलता है अपने होने का। माँ का जानबूझकर मरना कोई आसान बात नहीं। माँ का जानबूझकर मरना कोई आसान बात नहीं, फिर भी हर सेकंड मर जाती या मार डाली जाती है कोई न कोई माँ। मरना स्थगित करने के बाद शीशे में मुस्कुराता है आंसुओं से भीगा चेहरा। जानी, जीना कितना भी दुश्वार क्यों ना हो, मरने से थोड़ा सा हसीन तो होता ही है। जी तो ये कविता थी। अब अगली कविता मैं जो सुनाऊँगी वो उसका शीर्षक है डरे हुए लोग। असल में हम सब ही थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से डरे हुए ही लोग हैं। कभी कभी ये डरना ज़रूरी भी होता है और कभी कभी ये डरना आ, हमारे और पूरे समाज के पक्ष में सकारात्मक भी होता है। लेकिन बहुत सारी जगहों पर ये जो अनचाहा डर है संबंध बिगड़ने का डर, किसी का कुछ कहने का डर, लोग क्या कहेंगे का डर, ये जीवन को जटिल बनाता जाता है। मुझे लगता है अगर चीज़ें खुल के कहीं जाएँ, आपस में संवाद किए जाएँ, सही चीज़ों पे सही जगह पे बोला जाए तो और बचपन से ही इन सब चीज़ों की आदतें हों तो शायद हम लोग आपस में एक दूसरे को सुनने के लिए, एक दूसरे को समझने के लिए, एक दूसरे को स्वीकार करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा तैयार होंगे। लेकिन होता यह है कि हमारी जिस तरह की पूरी परवरिश होती है उसमें हम चुप रहते जाते हैं और चीज़ें ख़राब होती चली जाती हैं। तो ये एक कविता है। सुषमा जी और विजय जी आपका स्वागत है और बहुत शुक्रिया। तो मैं ये कविता पढ़ती हूँ, डरे हुए लोग।
डरे हुए लोग किसी एक तरफ़ नहीं होते। डरे हुए लोग किसी एक तरफ़ नहीं होते, वे थोड़ा थोड़ा सबकी तरफ़ होते हैं। वे थोड़ा थोड़ा सबकी तरफ़ होते हैं, बात तो आप ठीक कह रहे हो, पर क्या कहें? बात तो आप ठीक कह रहे हो, पर क्या करें? दुनियादारी भी देखनी होती है कहकर हर एक को साथ लिए होते हैं। ये वर्तमान में जीने के बजाय अतीत का गुणगान करते हैं, भविष्य में मिलने वाले लाभों पर चर्चा करते हैं। इन्हें मनुष्यों से ज़्यादा भरोसा देवताओं पर होता है। ये नाक की सीध में आते जाते हैं और किसी भी पचड़े में नहीं पड़ते। ये नाक की सीध में आते जाते हैं और किसी भी पचड़े में नहीं पड़ते, इनका पेट और बिस्तर सुरक्षित रहे बस। इनका कोई मत या विचार नहीं होता, इनका मुख और कान सिर्फ़ फ़ायदा बोलता और सुनता है। ये उठते सोते समय दिशा का और गंदगी करते समय अपनी चार दीवारी का ध्यान रखते हैं। ये कभी कभी इतना डर जाते हैं कि इनके पेड़ों पर लगे फल पेड़ों पर ही सड़ जाते हैं, पर किसी के साथ बंटते नहीं। ये पड़ोसी के बेटे को गली में छिपकर सिगरेट पीता देख डांटते नहीं, बचकर निकलते हैं और किसी तीसरे के साथ बैठकर संस्कारों पर बात करते हैं। डरे हुए लोग अपने डर को दूसरों पर थोपते हुए चलते हैं। डरे हुए लोग अपने डर को दूसरों पर थोपते हुए चलते हैं, जिससे अपनी एक बड़ी बिरादरी बना सकें और डरने को सार्वजनिक मान्यता दिला सकें। तो ये जो हम सब में थोड़े थोड़े से डरे हुए लोग हैं, मैं उम्मीद करती हूँ कि हम इससे बाहर निकलेंगे और एक संवाद करने वाली दुनिया और समाज को बनाने की तरफ़ आगे बढ़ेंगे। तो अभी दस मिनट रह गए हैं, मुझे पौने छः बजे तक समय मिला है, तो मैं आपको कुछ और कविताएँ सुनाती हूँ। बहुत शुक्रिया अलका जी, और मुझे अच्छा लगा कि आप आई कविता सुनने। सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरा साहस बनाने के लिए आए। मेरे दोस्त और छोटे मेरे जो भाई बहन हैं यहाँ पे। तो अगली कविता है विद्या माता की कसम।
सुनो मेरी जान, जब तुम ब्राउन गॉगल्स लगाए फर्राटे से स्कूटी पर निकलती हो इधर उधर खड़े लोगों के दिलों से आह निकलती है। नई नई गाड़ी चलाना सीख हाईवे पर चक्कर लगाती हो, ओ मेरी माँ कह कोई आदमी आवाज़ लगाता है। इन आहों और आवाज़ों को सुन तुम्हारी आँखें और कान और सजग हो जाते हैं। दुकानदार के गलत हिसाब से मिले ज़्यादा रुपए वापस लौटाती हो, वो मैडम जी कह खीसे निपोरता है। तुम दोबारा उसकी दुकान पर महीनों नहीं जाती हो। तुम्हें परवाह नहीं कैसी दिख रही हो तुम। तुम्हें परवाह नहीं कैसी दिख रही हो तुम, बिंदास चलती हो मस्त हथनी की तरह। रास्ते के कुत्तों की भौं भौं पर मन ही मन मुस्काती हो। ये जानकर भी कि कई जोड़ी आँखें तनी हैं तुम पर, बीच रास्ते किसी बात पर ज़ोर का ठहाका लगाती हो। फूल सी नाजुक हो, फूल सी नाजुक हो, पर लड़ने भिड़ने में महारत है तुम्हें। फूल सी नाजुक हो, पर लड़ने भिड़ने में महारत है तुम्हें। कहीं भी कुछ भी गलत होता देख, डरते तो हम किसी के बाप से भी नहीं कह अड़ जाती हो। कभी घंटों दिनों रहती हो चुप, अखबार फेंक देती हो तोड़ मरोड़, टीवी का स्विच गुस्से से करती हो ऑफ़, पूछने पर कुछ नहीं कह टालती हो। जाने किन किन बातों से बेचैन रहती हो, फिर खुद ही इकट्ठी करती हो अपनी उम्मीदें। फिर खुद ही इकट्ठी करती हो अपनी उम्मीदें, नई कोई योजना बनाती हो। फैलाती हो उजियारे रंग अपने आसपास, अपनी निराशा को पछोड़ पछोड़ कर धो डालती हो। विद्या माता की कसम मेरी जान, तुम मेरा दिल लूट ले जाती हो, तुम मेरा दिल लूट ले जाती हो। तो ये दिल लूटने वाली जो कुछ स्त्रियाँ हमारे आसपास होती हैं, वो ये खूब बढ़ें, उनकी संख्या दिनों दिन बढ़ती रहे, ये मैं शुभकामनाएँ देती हूँ उन सबको। मेरी अगली कविता का शीर्षक है महिला मित्र।
आपके साथ इनको हमेशा संदेह से देखा जाता है। आपके साथ इनको हमेशा संदेह से देखा जाता है। हम उम्र या छोटी हो तो शंका और भी गहराती है। आपके जीवन में नाटक के उस पात्र जैसा होता है इनका रोल, जिसे ज़रूरत पड़ने पर कोई भी निभा सकता है। ये आम दोस्तों की तरह नहीं जा सकती आपके स्कूटर के पीछे बैठकर। इनके साथ किसी सड़क किनारे ढाबे पर नहीं पी जा सकती एक कप चाय। पारिवारिक समारोहों में इन्हें नहीं मिलता मौका मांगलिक गीत गाने का, जबकि ये ये सब करना चाहती हैं। ये आपकी पीठ पर एक धप्पा मारकर चौंकाना चाहती है। देर शाम फ़ोन पर अपनी कविता सुनाना चाहती हैं। किसी बहस में उलझे उलझे सड़क पर घूमना चाहती हैं। कठिन समय में हाथ पकड़कर साथ होने का भरोसा देना चाहती हैं। पहाड़ की ऊँची चोटी पर चढ़कर ज़ोर से आपका नाम पुकारना चाहती हैं। लॉन्ग ड्राइव पर आपके साथ किशोर लता के गाने सुनना चाहती हैं। ये आपकी हर बात को धैर्य से सुनती हैं। इनसे बात करके आप थोड़ा और जीना चाहते हैं। दुनिया पर आपका भरोसा थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जाता है। ये आपके लिए दरवाजे के पीछे लगे हैंगर सी ज़रूरी होती हैं। इनकी भूमिका हमेशा पर्दे के पीछे की होती है। इनकी फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस को आप तुरंत डिलीट कर देते हैं। आपके आसपास के लोगों को ये क्यारी में उगे अनचाहे पौधों सी खटकती हैं। इनके आने पर शुरू हुई खुशफुसाहट अर्थ भरी मुस्कानों पर रुकती हैं। आप इनको कभी नहीं देख पाते घर के कपड़ों में, बर्तन साफ़ करते या कपड़े धोते, ना ही आपका सामना इनसे कभी सिलेंडर की लाइन में होता है। आप कभी, आप कई बार नहीं जान पाते पिछले दिनों किस किधर बुखार से तप रही थी ये। ये भी कहाँ पूछ पाती हैं समय पर आपकी खैर खबर। ये ऐसा कुछ भी नहीं कर पाती हैं। ये आपकी महिला मित्र जो होती हैं। तो ये जो एक रिश्ता है पुरुष और स्त्री के बीच का, ये अभी भी इतना जटिल है हमारे समाज में कि हम इसे स्वाभाविकता में ले ही नहीं पाते, सहज हो ही नहीं पाते हम। और हम चाहे कितने भी प्रगतिशील और कितने भी लिखने पढ़ने वाले लोग हों, हम सब के अंदर भी इस चीज़ को बदलने का साहस नहीं होता है। हम सब भी ऐसे ही चलते चले जाते हैं। लेकिन बावजूद इसके शायद जो नई पीढ़ी है, अभी हमारे जो बच्चे अभी हैं, आगे बढ़ रहे हैं, उनके बीच में थोड़ी सी सहजता ज़्यादा आई है और वो सहजता बनी रहे उनके बीच, तो शायद जो स्त्री पुरुष संबंध हैं वो थोड़े और बेहतर होंगे। नमस्कार अनीता, अनु, अच्छा लगा मुझे कि आप आई यहाँ पे। तो बस अब शायद चार पाँच मिनट रह गए हैं, तो मैं आपको दो छोटी कविताएँ सुनाती हूँ। एक कविता का शीर्षक है शर्मिंदा मन। रेल की पटरियाँ बोल पाती तो क्या यह कहती हम शर्मिंदा हैं। रेल की पटरियाँ बोल पाती तो क्या यह कहती हम शर्मिंदा हैं। सड़कें समेट लेती खुद को किसी कारपेट की तरह। सड़कें समेट लेती खुद को किसी कारपेट की तरह। एक सुबह सिर्फ गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ दिखती, सड़क एक भी नहीं। सिर्फ गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ दिखती, सड़क एक भी नहीं। काश रेल की पटरियों और सड़कों को कहना आता, अगर हमें बनाने वाले हमसे होकर अपने घर नहीं पहुँच पा रहे तो हमें यहाँ नहीं रहना। और एक अंतिम कविता है, पहाड़, इसका शीर्षक है। हमारे चूँकि मैं तो पहाड़ में ही रहती हूँ, हमारे पहाड़ों में जितनी भी जगह समतल होती हैं, जितनी भी जगह थोड़ी सी सुविधाजनक होती हैं, तो हम चाहते हैं कि वहाँ पे घर बन जाए। सड़क किनारे है तो हम सोचते हैं होटल बन जाए या कोई ऐसी चीज़ हो जाए जहाँ आना जाना सहज हो। बल्कि अब तो ये स्थिति हो गई है कि अगर शहरों में कहीं पे कोई खाली जगह दिखती है तो खटकने लगती है वो जगह कि ये खाली कैसे है। इसीलिए मुझे कुछ ऐसे पहाड़ पसंद हैं जो समतल नहीं होते हैं, जो बहुत तीखी ढलानों वाले होते हैं और जहाँ पे इस तरह की कोई गुंजाइश नहीं बनती है। तो ये इसलिए ये कविता है पहाड़।
तीखे ऊँचे ढलान वाले पहाड़ मुझे इसलिए अच्छे लगते हैं कि इनमें घर नहीं बन सकते। तीखे ऊँचे ढलान वाले पहाड़ मुझे इसलिए अच्छे लगते हैं कि इनमें घर नहीं बन सकते, इनमें खेत बनाने की कोई सोचता नहीं। इनके सीने पर सड़क काटनी कठिन होती है और इस तरह बच जाती है।